दोस्तों आज हम आपको बताएंगे भीगे किश मिश्खाने के स्वास्ते वर्दक फायले शाथियों हम इस चैनल में आपके लिए आयुर्वेदिक और घरेलू उपायल लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिजर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं ताकि आप हमेशा स्वास्त और खुशहार रहे यदि आप चाते हैं कि हेल्थ से रिलेटिड जानकारियां आप तक पहुँचती रहे तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सबी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इनरजी से भरपूर और लो फेट किश्मिश का सेवन सेहत के लिए बहुत फायरे मन होता है किश्मिश में आइरन, कैलजियम, मैगनीशियम और फाइबर परशुर मातरा में पाया जाता है इसलिए इसे स्वास्त के लिए अच्छा माना जाता है किश्मिश में प्रकरतिक शुगर भी परशुर मातरा में पाई जाती है इसका उप्योग मुख्यात मिठाईयों में सजावट के लिए भी किया जाता है इसके लावा इसका उप्योग के हेल्थ टोनिक में भी किया जाता है इसके साथ ही किशमिश में पर्चुर मातरा में कार्बोहेडर्ड भी मौजूद होता है और यह हमारे शरीर के लिए एनरजी का सबसे अच्छा सोर्स भी है इसे हमारे स्वास्त के लिए बेहत फायदेमंद माना गया है वहीं अगर आयरवेद की मानितों उसके मताबिक अगर आप रोजाना सो की किशमिश खाने की जगह भीगी हुई किशमिश खाएंगे तो इसके आपको फायदे और भी ज्यादा मिलेंगे आप रात को सोते समय 10-15 किशमिश को पानी में भीगो कर रख दें और सुबा खाली पेट किशमिश को चबा कर खा जाएं आपको बता दे कि अंगूर को सुखा कर किशमिश बनाई जाती है इसी वज़ा से इसमें के पोशक तत और भी ज्यादा मौजूद रहते हैं किशमिश में शुगर और कैलोरी बहुत ज़्यादा होती है लेकिन यह आपको नुकसान नहीं पहुचाती बलकि फायदा ही पहुचाती है यह बलड पेशर को कंट्रोल करती है इसमें पाए जाने वाला पोटेशियम तत्थ हाईपर्टेशन से बचाओ करता है साथ ही इसे भिगो कर खाने से इसकी तासीर थंडी हो जाती है जिन लोगों को गर्मीवा मूँ के चालो की प्रॉब्लम रहती है उन्हें भिगो कर ही इसका सेवन करना चाहिए भिगो का किशमिश को खाने और उसका पानी पीने से शरीड की रोग परती रोधक्षमता बढ़ती है इसमें एंटी आक्सिजिट्स पाय जाते हैं जो इम्म्यूनिटी को बूस्ट करते हैं भीगे हुए किशमिश का सेवन ब्लड पेशर को नॉर्मल लगता है दरसल इसमें अगर आपको डाइजिशन से जुड़ी समस्या हो तो दो से चार किशमिश को रात बर पानी में भीगो कर रहने दे और सुबा खाली पेट इसका सेवन करें इससे ना सिर्फ डाइजिशन की समस्या दूर होगी बलकि पाचन क्रिया को मजबूत भी करेगा खाली पेट इस पानी को किशमिश के साथ पी लें, किशमिश के सेवन से कब्स में फायदा होता है, अगर आपको कब्स की समस्या है तो उसका सेवन करने से फायदा होगा अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा कम है और आप वजन बढ़ाने को लेकर फिकर मंद है तो किशमिश का सेवन आपके लिए फायद मंद होगा इसमें परियाप मातरा में ग्लुकोज और फ्रॉक्टोस पाया जाता है जिससे ताकत में ही मिलती है साथी इसमें मौझुझ तत्व वजन बढ़ाने में सायक होते हैं किशमिश में वे सभी पोशक तत्व मौझूद होते हैं जो किम्यूनिटी को बढ़ाने में मADASGAL सावित होते हैं अगर ठंड में इसका लगता सेवन किया जाए तो इससे बैक्टिरिया और इंफेक्शर से लड़ने में मदद मिलती है किशमिश में उच मातरा में कैल्शियम और माइको न्यूट्रियंट्स पाए जाते हैं इससे हड़िया स्वास्त और मजबूत रहती हैं आपको बता दे किशमिश में अंटि बैक्टिरियल गुर्ण मौजद होते हैं जैसे बैक्टिरिया से लड़ने में काफी मदद मिलती है और आपके मुह से आने वाली बद वह भी गायब हो जाती है आईरेन किशमिश में परचुर मातरा में मौजद होता है अगर आप रोजाना पानी में भीगी हुई किशमिश खाते हैं तो इससे आपके शरी में खून बढ़ता है और साथ ही आप एनीमिया से भी अपने आपको बचाए रखते हैं तो दोस्तों यह हमने आपको बताया भीगी हुई किशमिश खाने के बेहदी ही जबर्दस फायदे हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए लाद दायक होगी ऐसी जानकारी हम आपके लिए आगे भी लादे रहेंगे बाई टेक केर बी हैपी धन्यवाद